नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की या फिर आप assistant professor भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी गुड न्यूज है। जी हाँ साथियों, assistantprofessor भर्तियों के लिए नई नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है और आपको बताना चाहेंगे आखिरकार कौन-कौन से अभ्यर्थी इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं, योग्यता क्या मांगी गई है आपकी, क्या आप बीएड करके नहीं आवेदन कर सकते हैं या फिर आपने एमएड किया हुआ है, एमएससी क्वालिफाइड है, स्लेट क्या है या फिर phd, नेट, जो भी आपके पास में क्वालिफिकेशन है या फिर आप जिस सब्जेक्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं, पूरी जानकारी विस्तार से देंगे। क्या है अंतिम तिथि इस फॉर्म को आवेदन करने की, तो बताना चाहेंगे। सबसे पहले साथियों आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी संख्या में ये vacancy निकली है, जिसमें मैं पहले आपको सब्जेक्ट्स बता देता हूं जो कि इनसे रिलेटेड है। देख सकते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस सर्विसेज है, बीसीए है, बंगाली है, बोटनी है, केमिस्ट्री है, कॉमर्स है, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, जियोग्राफी है, जियोलॉजी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, मीडिया एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, म्यूजिक, म्यूजिक के भी इसमें पोस्ट शामिल है, ऑफिस मैनेजमेंट यानी कि आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसकी भी इसमें पोस्ट दी हुई है। फिलॉसफी की बात करें तो फिलॉसफी भी है, फिजिक्स के लिए है, पॉलिटिकल साइंस के लिए है, साइकोलॉजी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए है, रिटेल मैनेजमेंट के लिए है, संस्कृत है, सोशोलॉजी है। यहाँ तक कि साथियों कुल मिलाकर देखी जाए तो 24 सब्जेक्ट्स पर ये vacancy निकली है, जो कि अपने आप में एक अच्छी संख्या में ये assistantprofessor भर्तियों की ये vacancy निकली है। तो जान लेते हैं साथियों ये vacancy आखिरकार कहां से निकली है और क्या सभी राज्यों से इन वैकेंसीज के लिए अभ्यर्थी क्या आवेदन कर सकते हैं। तो मैं बता दूं साथियों, आप देख सकते हैं सब्जेक्ट वाइज इसमें वैकेंट पोस्ट इसमें दी हुई है, वैकेंट पोस्ट, और इसमें जो vacancy निकली है वो भी आप देख सकते हैं। ये vacancy निकली है विनोबा भावे यूनिवर्सिटी जो कि हजीराबाग से निकली है। और आप सभी जानते हैं हजीराबाग किस स्टेट में है, तो मैं आपको क्लियरली बता दूं साथियों, झारखंड, गवर्नमेंट ऑफ झारखंड से vacancy है। एडवर्टीजमेंट नोटिस ये जारी हो चुका है, ये नोटिस है। और ये कब रिलीज हुई है तो ये 14 मार्च 2024 को रिलीज हो चुकी है। और इसमें क्लियरली मेंशन किया हुआ है नोटिस में, in pursuance of letter received from Higher and Technical Education Department, Government of India, Ranchi vide letter number 4, इतना मतलब कि ये लेटर नंबर ये दिया हुआ है इसमें, dated 22 February 2024, the online applications through consular portal, जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Jharkhand universities dot nic dot in. इसके अलावा और भी इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो भी मैं आपको बताऊंगा। Are invited for need based contractual या फिर appointment of teachers in the rank of assistant professor in the different subject in यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट्स कंस्टिट्यूएंट या फिर colleges, model and women's colleges under the jurisdiction of Vinoba Bhave university. जी हाँ साथियों, इसका मतलब यह है कि इसमें जो वो ये वैकेंट निकली हुई है ये नीड बेस्ड कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट के लिए मांगे गए हैं, लेकिन इसमें परमानेंट बेसिस भी है। जी हाँ, बहुत ही अच्छी ये वैकेंट है जो आप देख सकते हैं। और अगर हम बात करें टोटल वैकेंसीज की तो साथियों इसमें 26 है, जो कि एक इसमें उर्दू भी है और जियोलॉजी भी है, जिसमें कि कुल मिलाकर यदि हम टोटल वैकेंट की बात करें, टोटल वैकेंसीज की बात करें assistantprofessor की, तो आप इसमें 290 वैकेंसीज इसमें दी हुई है और ये सभी कैटेगरी वाइज भी दी हुई है, जो कि आप देख सकते हैं जनरल के लिए 117 है और बाकी के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी, एक्स सर्विसमैन या फिर पीडब्ल्यूडी, इन सभी के लिए जो वैकेंट दी हुई है उसमें ये सभी टोटल दी हुई है और जो टोटल कुल मिलाकर के है वो 290 वैकेंसीज इसमें है। अब बात करें कि इसमें कैसे आपको कौन से अप्लाई कर सकते हैं, तो reservation applicable as per as per state government norms, यानी कि जो झारखंड गवर्नमेंट के रूल्स रेगुलेशंस है या फिर टर्म्स एंड कंडीशंस है अप्लाई करने के लिए क्या मतलब कि अर्हताएं चाहिए, क्या योग्यताएं चाहिए, उनके अकॉर्डिंग इनमें आवेदन कर सकते हैं। रोस्टर वाइज vacancy में change as per state government notification, यानी कि जो रोस्टर के रोस्टर वाइज जो वैकेंसीज होगी उनमें चेंजिंग भी की जाती है, लेकिन वो स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन उनके नॉन मतलब कि उनकी कंडीशन के आधार पर ही की जा सकती है। एलिजिबिलिटी की हम बात करें तो एलिजिबिलिटी आप देख सकते हैं, इसमें एलिजिबिलिटी योग्यता इसमें क्या मांगी गई है, तो योग्यता इसमें as per UGC norms of assistantprofessor के लिए योग्यता मांगी गई है। Master degree in the subject concern with minimum 55% marks, जो कि एस सी एस टी के लिए 50% मांगा गया है और जनरल और ओबीसी के लिए इसमें 55% अंक आपके पास में होने चाहिए मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, जिसमें कि मास्टर डिग्री आपकी क्वालिफाइड होनी चाहिए। साथ में इसमें मांगा गया है जो सेकंड एलिजिबिलिटी मांगी गई है, नेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। अगर नेट नहीं है तो झारखंड ईटी आपका क्वालिफाई होना चाहिए जो कि जेट है, और यदि, यदि वो नहीं है तो आपके पास में स्लैट यानी कि S L E T qualified होना चाहिए। अगर ये तीनों भी नहीं है तो आपके पास में PhD degree, PhD qualify आप होने चाहिए, तभी आप एलिजिबल है assistantprofessor भर्ती परीक्षाओं के लिए। यदि हम बात करें तो इसमें देख सकते हैं as per the statute by the department of higher and technical education Jharkhand wide letter number इतना ये दिया हुआ है और अमेंडमेंट वाइड लेटर 2 इतना दिया हुआ है। इसमें आप एक बार इस वेबसाइट पर भी विजिट करें। और आपको मैं बता दूं महत्वपूर्ण बात, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आप जाओगे तो वहां पर रिक्रूटमेंट सेक्शन में आपको अप्लाई का भी ऑप्शन आएगा और यहां तक कि आपको फिल करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा और एडवर्टीजमेंट एडवर्टीजमेंट डाउनलोड करने का भी आपको वहीं से पता लग जाएगा। पूरी जानकारी आपको एडवर्टीजमेंट डाउनलोड करने के बाद में ही समझ आएगी। मैं बार-बार अपनी हर एक वीडियो में ये कहता हूँ कि आवेदन करने से पहले आप एक बार ज़रूर ध्यानपूर्वक उस नोटिफिकेशन को पढ़ें, जिससे कि आपका खर्च भी बचे और यहाँ तक कि आपका फॉर्म भी रिजेक्ट होने से बचे। जी हाँ साथियों, आगे की यदि हम बात करें जनरल इंस्ट्रक्शन फॉर एप्लीकेंट्स के लिए, यानी कि अभ्यर्थियों के लिए यदि सामान्य दिशा निर्देशों की बात करें तो इसमें आप देख सकते हैं, this appointment will be on purely contractual basis and shall be valid till the regular या फिर backlog appointment of assistant professor by the JPSC, यानी कि झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू ये vacancy निकली है जो कि assistantprofessor की है। अपने आप में बहुत ही अच्छी और बहुत ही गुड, अच्छी गुड न्यूज है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जो कि टीचर शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की या फिर आप assistantprofessor भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें जो कि लिस्ट बाय भी दी हुई है डॉक्यूमेंट्स, जो कि इसमें इस तरीके से है। मैं आपको ये भी बता देता हूँ, print out of, print out of the application form आपको सबमिट करना होगा ऑनलाइन। साथ में डिमांड ड्राफ्ट जो कि ओरिजिनल होना चाहिए, self attested copies of L all educational certificates and mark sheets की होनी चाहिए, और साथ में नेट, जेट, जे आर एफ या फिर phd सर्टिफिकेट आपके पास में होने चाहिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यदि कोई हो तो, कास्ट सर्टिफिकेट जो जाति प्रमाण पत्र है वो, रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट यदि आपके पास में है तो, E W S certificate economy जो कि आप है तो यदि है तो आपके पास में आवेदन कर सकते हैं। Undertaking by the applicant, undertaking यानी कि आपके पास में ये सर्टिफिकेट है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। Eligible candidate will be short listed for interview, यानी कि शॉर्ट लिस्ट आप इंटरव्यू के आधार पर किए जाएँगे। Selection will be done on the accordance with the statute unit notified by the department of higher and technical education Jharkhand के द्वारा आपको बुलाया जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो देख सकते हैं 14 मार्च 2024 को रिलीज हुई है नोटिफिकेशन और इसकी अंतिम तिथि है आवेदन करने की 31 मार्च को शाम 5 बजे तक आप आवेदन कर सकते हैं। Last date of submission of hard copy and application along with self attested copies of relevant documents by registered या फिर स्पीड पोस्ट के द्वारा ओनली आप इन्हें भेजेंगे, जो कि 10 अप्रैल 2024 शाम 5 बजे तक आप भेज सकेंगे। साथ में डेट ऑफ इंटरव्यू की यदि बात करें तो हम आप देख सकते हैं it will be communicated through chancellor's portal later on, यानी कि इसकी, इसका जो, अ, पोर्टल होगा वहां पर आपको प्राप्त हो जाएगी इंटरव्यू की डेट। तो साथियों बहुत ही अच्छी और, अ, गुड न्यूज है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इंटरव्यू के बेसिस पर ये मतलब कि assistantprofessor भर्ती परीक्षाएं हैं। जी हाँ, और भी है बाकी आप देख सकते हैं साथियों, कुल मिलाकर के पांच पेजेस की ये नोटिफिकेशन है, तो आपको ये ध्यानपूर्वक पढ़नी है, उसके बाद में ही आपको आवेदन करना है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट मैं बता चुका हूं, इस ऑफिशियल वेबसाइट को नोट डाउन कीजिए ताकि आपको पूरी जानकारी पूरी तरीके से समझ आ सके। जी हाँ, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।